Hi guys, welcome to Blessings Tarot. I hope you are all doing well, healthy, happy, safe and sound. Guys, आज की जो पिक कार्ड रीडिंग है वो है कि अबाउट your marriage predictions, आपकी शादी की प्रेडिक्शंस के एनीथिंग uh, जो आप जानना चाहते हैं अपनी शादी के बारे में, अगर आपकी शादी नहीं हुई या आप सेकंड या थर्ड मैरिज के लिए देखना चाह रहे हैं। सो, um, तमाम डिटेल्स होंगी, चार्म्स भी हैं एंड में। ओके, तो आप अपना ग्रुप चूज़ कर सकते हो। आ, दो कार्ड है हमारे पास। Card number one is perception and card number two is passion. Okay, group one is perception, group two is passion. तो जो कार्ड आपको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है इंट्यूटिवली देखिएगा, उसको आप चूज़ कर सकते हो। आ, और मैं आपसे आपको रीडिंग पे मिलूँगी एंड टाइम स्टेप्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Hello group one, perception card अगर आपने चूज़ किया था, let's see, आज देखते हैं कि आ, क्या आपकी MRRIAGE PREDICTION है, क्या वेडिंग प्रेडिक्शंस हैं आपके लाइफ में, क्या what is happening marriage को लेकर के। अनमैरिड हैं, सिंगल हैं तो कब कैसे कहाँ होगी, and if you are already in relationship तो क्या सीन बन रहा है उसमें, मैरिज के क्या चांसेस हैं। Okay, queen of pentacles, king, sorry knight of pentacles के पास है queen of cups, five of swords reverse, knight of cups upright, ten of wands upright, moreover है जी टावर कार्ड एंड है हमारे पास ace of cups. Okay, beautiful group one. Now the thing is के आपकी जो MRRIAGE PREDICTION है गाइज, उसको मैरिज को, शादी को लेकर के काफ़ी जो बर्डन है आपका, आपकी, आपको, आपके पेरेंट्स को, या आपको ऐसे लगता है कि ये एक हैवी रिस्पॉन्सिबिलिटी है या एक बहुत बड़ा काम है आपकी लाइफ में ये ऑब्वियसली है भी, इसमें कोई आ, नहीं मसला, बट आपको बर्डन ज़्यादा ओवर बर्डन आप हो या आपको कर दिया जाता है आपके पेरेंट्स की तरफ से या आपके पार्टनर की तरफ से, सो, आपको एक एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी ये दे दी गई है एंड बहुत बर्डन है। कुछ लोगों की केसेस में आपको बहुत स्ट्रेस है एंड कुछ लोगों के केसेस में आपको ऐसे लगता है कि मेरे पर बर्डन है एंड um, शादी प्रॉब्लम बनी हुई है बहुत मेजर आपकी लाइफ में ओके लोनलीनेस अकेला रह रहा है कि भी आप थक गए हैं आप में से काफ़ी लोग एंड um, uh, काफ़ी you know five of swords reverse में आना। एक तो मैं आपको ये थोड़ी सी गुड न्यूज़ है यहाँ पर थोड़ी सी नहीं मतलब ज़्यादा ही है। अब फाइव ऑफ सोर्ड्स को रिवर्स में आना एक इस चीज़ को इंडिकेट करता है कि कोई झगड़ा कोई लड़ाई कोई फसाद कोई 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 आर्गूमेंट किसी के साथ आपका ख़त्म हो रहा है। अभी ये आपके पार्टनर के साथ कोई मसले चल रहे हैं या आपके आपकी फैमिली के साथ मसले चल रहे हैं या लड़ाई को लेकर जो भी मसला था या है या चल रहा है वो ख़त्म होगा, ये प्रॉब्लम सॉल्व होती नज़र आ रही है, ये आपके MRRIAGE PREDICTION में है, ठीक है। तो पॉसिबल है अगर शादी को लेकर के कोई मसला था कि शादी नहीं हो रही है तो ये चीज़ सॉल्व होती मुझे नज़र आ रही है। आपके पास दो प्रपोजल कार्ड हैं, ace of cups and knight of cups, ठीक है। हाँ गाइज, ये पर्सन यहाँ पे स्ट्रॉन्ग वाटर एनर्जी है, कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो की एंड टॉरस की, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन की, ये आपकी कॉइन्स की एनर्जी है, ओके, अर्थ एनर्जी। सो ये मेजर हैं, बाकी भी यहाँ पर ज़ोडिएक्स हैं बट ये दो मेजर हैं आपके सन या मून या राइजिंग में, okay. So guys another thing is कि ये जो पर्सन आपकी शादी के लिए आपकी तरफ आ रहे हैं ना, ये पर्सन ना uh, क्योंकि दोनों ही नाइट की एनर्जी हैं, तो पहली तो बात यही है पर्सन पहले आपको प्रपोजल देंगे, उसके बाद they will commit with you, okay. ये पॉसिबल है कि पहले आपको डेट करते रहें, आप दोनों डेट करते रहें, उसके बाद आपको कमिटमेंट बाद में, बाद में जाकर मिले, जब ये पर्सन थोड़ा मेच्योर हो जाए, मेच्योर हो जाए, या अगर आपकी एज छोटी है या इनकी छोटी है, क्योंकि यहाँ पर छोटी एज के काफ़ी मुझे लग रहे हैं, स्पेशली लड़का जो है, लड़का अभी आप सुन रहे हैं या आप लड़की हैं, आप लड़के के लिए देख रहे हैं, तो जो लड़का है इस कपल में वो थोड़ा इमेच्योर एनर्जी का है या अभी अपनी फाइनेंशियली अभी आप अपने आप को स्टेबल नहीं कर सका है, स्टे, फाइनेंशियली स्टेबल नहीं है, आ, वो उसकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा एक बड़ी प्रॉब्लम है एंड इसी वजह से वो लड़का जो है अपना कमिटमेंट नहीं दे पा रहा, अगर ये आपका मसला बना हुआ कमिटमेंट का। इनके गाइज मैं देख रही हूँ करियर में प्रॉब्लम्स हैं एंड फाइनेंशियल इनको भी ट्रबल है, चाहे वो गरीब है या अमीर है वो एक अलग बात है, बट you know उनका करियर अभी नहीं बना है, ये प्रॉब्लम है। अगर कोई को कमिटमेंट नहीं मिल रही किसी को, ठीक है। सो टावर कार्ड है आपकी लाइफ में, पॉसिबल है कोई टावर मोमेंट आया हो, कुछ गिरा हो, कुछ ख़त्म हुआ हो, ख़त्म होने के बाद दोबारा से कुछ शुरू हुआ हो।
तो ये टावर मोमेंट कार्ड को आप अक्सर बुरा समझते हैं, लेकिन मैं इसको हमेशा ही अच्छा कहती हूँ क्योंकि ये एक शो करता है कि एक चीज़ गिर गई जो आपके भले में नहीं थी, बुरी थी, एंड उसके बाद एक नई चीज़ आई, एक नई चीज़ आएगी आपकी लाइफ में, ओके, जो आपकी बेटरमेंट में होगी। ओके गाइस, शादी में यहाँ पर दो क्वींस हैं, तो यहाँ पर स्ट्रॉन्ग फीमेल एनर्जी है। आपकी मदर का बहुत ज़्यादा रोल रहेगा आपकी शादी में, लड़के को चूज़ करने में, या आप अगर उनको बताएंगे भी कि I am in relationship with this person या जो भी है, आपकी मदर है, आप लड़के हैं या लड़की हैं, उनका एक्सट्रीम पे रोल होगा, ठीक है। एंड uh, अगर आप लड़की हैं तो डेफिनेटली आपकी जो मदर हैं वो आपके पर्सन का, आपके पार्टनर का फाइनेंशियल स्टेटस ज़रूर देखेंगी, एज वेल एज वो ये भी देखेंगी कि वो आपको लेकर के कितना केयरिंग है, आप उसको आपकी परवाह है भी या नहीं, कदर करने वाला है कि नहीं, ठीक है। सो, शादी की जहाँ तक मुझे देख रही हूँ कि आपका जो पर्सन है guys, definitely he is coming towards you अगर आप सिंगल हैं, ठीक है, प्रपोजल के साथ वो आ तो रहे हैं आपकी तरफ, हाँ, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी इमेच्योरिटी है गाइज। यहाँ तो गाइज आपकी तरफ से इमेच्योरिटी, आप अभी रेडी नहीं हो, आपकी अभी स्टडी वोकेबुलरी कंप्लीट नहीं हुआ, या उस पर्सन के तरफ ये इशू चल रहा है अभी, ओके, इस वजह से आप दोनों का भी सेपरेशन है। And if you are already in relationship with this person, so अगर वो कमिटमेंट नहीं दे रहे आपसे, अभी तक शादी नहीं कर रहे, वो भी यही वजह है, करियर प्रॉब्लम है। पॉसिबल आपको ना बताते हो शर्म के मारे कि ये क्या समझेंगी कि you know इसके तो फाइनेंशियली ठीक, फाइनेंशियली ठीक नहीं है, ठीक है। अक्सर जो लड़के हैं इस चीज़ को डिस्कस करते हुए थोड़ी शाई फील करते हैं। सो um, ये भी एक वजह हो सकती है कि कमिटमेंट आपको अभी ना देने की, या आ, शादी में डिले की, अगर वो डिले करे जा रहे हैं तो, ओके। आ, वो कहते हैं ना लड़कियों की एज एंड लड़कों की पे नहीं पूछते। So you know they are very too much conscious about their career thing and पैसा, ठीक है, मॉनिटरीली। सो uh, ये एक पॉसिबल हो सकता है कि ये एक वजह हो उनकी कमिटमेंट ना देने की। लेकिन गाइस शादी का जहाँ तक आपकी वजह है, डिले जो हो रही है या नहीं हुई या कब होगी, आ, मैं देख पा रही हूँ कि जैसे ही आप दोनों में से जो भी इमेच्योर है उसकी थोड़ी सी भी मेच्योरिटी आई, शादी आपकी हो जाएगी। Okay, let's see some more things about your marriage. Hold your vision. Okay, आप अपनी न, वो कहते हैं नज़रें टिकाए रखें, अपनी नज़रें जमाए रखें। हाँ, जिस पर्सन के साथ भी आप रिलेशनशिप में हैं या अगर आपको कोई पसंद है तो आप definitely you can check him out. Luck is on your side. आपकी जो लक में कोई कमी नहीं गाइस, ठीक है। अगर आप ये सोचते हैं ना मेरी तो किस्मत ही बुरी है, हम अक्सर ये प्रॉब्लम मैं देखती हूँ, हाँ, ये शिकवा ये गिला अक्सर हम लोग करते हैं कि मेरी किस्मत ही नहीं सही, मैं इसलिए अकेला हूँ या अकेली हूँ, ऐसी बात नहीं है। न्यू मून इन सैजिटेरियस, आपकी जो लक है वो आपके साथ है, ठीक है। डिले की वजह कोई और है।
You are good enough, आप ठीक हो, आप में कोई कमी नहीं। फुल मून इन वर्गो, आपका जो मेंटेलिटी है, आपकी पॉजिटिव थिंकिंग है, आपकी जो थिंक जो भी चीज़ें हैं वो ठीक है। You are going good enough. जो शादी के लिए जिस तरह की आपको वाइब्रेशन चाहिए, जो आपको मेंटेलिटी चाहिए वो है, सब कुछ ठीक चल रहा है, ठीक है। और कुछ चेक करते हैं आपका। A new start is coming, ठीक है, न्यू मून गाइज, कुछ न्यू पर्सन, कोई नई, कोई नया पर्सन आपको ज़रूर मिलेगा, ठीक है। या आप ऑलरेडी अगर किसी के साथ हैं तो वो कुछ ना कुछ आपको कमिटमेंट, कोई नई कमिटमेंट ज़रूर देंगे, कुछ नया बनकर वो ज़रूर आएंगे आपके पास। Okay, let's see some more things. Union of hearts, वाह गाइज, आपके जो दिल हैं, दिलों का मिलन, अगर आपका you know आप लोग बेशक रिलेशनशिप में भी हैं, बट आपके जो दिल है ना, उनका मिलाप बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। सो इवन आपके सोलमेट्स भी हैं, अगर आप लोग सिंगल भी हैं तो चाहे आप लोग फिज़िकली दूर हैं, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कंफर्म करके कि आपके दिल इकट्ठे हैं, एक दूसरे एक दूसरे के साथ ही धड़कते हैं, ठीक है। सोलमेट्स का एक हार्ट टू हार्ट कनेक्शन होता है। उनके जो दिल में, आपके दिल में जो बात आती है ना, वो उनको भी पता होती है, फील हो जाती है। जो उनके दिल में बात होती है वो भी आप फ़ौरन से फील कर लेते हो। Practice compassion, see things from a fresh perspective. पुरानी बातों को भूल के एक नए पर्सपेक्टिव से चीज़ों को आप देखें एंड लाइफ को एक न्यू एंगल से देखें तो आपकी लाइफ ज़रूर चेंज होगी। Okay, turn on your heart light, दिल की जो लाइट को ऑन करें, दिल को बुझा बुझा ना रखें अपने। You are young, you are free, ठीक है ना। आप एक न्यू सोल हैं, यूथफुल सोल हैं। सो अपने आप को एक नई तरह से रखा करें अपना। You know you should love yourself, जैसी हो या जो भी हो, जैसी भी हो, खुद से प्यार करें हमेशा। अपने पार्टनर से भी ज़्यादा पहले खुद से प्यार करें तो आपका पार्टनर भी हमेशा आपको प्यार करेगा। ओके गाइस, आपके जो चार्म्स हैं वो हम देख लें पहले, सो that clarity मिल जाए। आपकी MRRIAGE PREDICTION में है जी आ, कुछ चीज़ें कुछ थोड़ा सा और देख लेते हैं। Let me सी। वाह गाइस, मैरिज डेफिनेटली शादी आपके बहुत करीब है। ओके, यहाँ पे मैरिज रिंग आया है एंड चार्म्स में भी मैरिज आया है एंड डेफिनेटली शादी आपकी होगी एंड ये this is gonna be a love marriage, ठीक है। ऐसी दिल पे तीर चलेगा या आपके या उनके, ठीक है। ओके, हाँ, मिस यू आपके पर्सन की तरफ से, future spouse की तरफ से मैसेज है जी मिस यू का। सेवन नंबर इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। या जुलाई मंथ, कमिंग जुलाई में कोई रिश्ता वगैरह बन सकता है आपका। हाँ, सेक्रेटेरियस है जी कोई यहाँ पर, या आपके पार्टनर। I love you है, प्रपोजल, ठीक है।
Four number important है गाइज, फोर उनकी बर्थ डेट हो सकती है या नेक्स्ट अप्रैल में आपकी शादी हो सकती है। ओके, जून का मंथ भी है। Six number love, okay, this is a true love guys, once in a lifetime. कोई म्यूज़िक से इनका काम हो सकता है एंड uh, या कोई गाना आप लोगों को uh, हो कॉमन कोई पसंद हो। ओके, मून है guys, you have to manifest, you can manifest him. And another thing is कि हाईली इंट्यूटिव ये पर्सन होगा, आप यहाँ बहुत इंट्यूटिव हो। एंड यहाँ पर दो डायमंड्स हैं, आपको डायमंड रिंग्स पॉसिबल है वो गिफ्ट करें, या आप उनके लिए एक डायमंड हो या वो भी आपके लिए डायमंड हो, क्योंकि दो डायमंड हैं। एंड ये भी पॉसिबल है कि आपके दो किड्स हो सकते हैं। सही है। यहाँ पे प्रिंसेस का क्राउन है guys, this is a baby girl and definitely loyal है। यहाँ पर attachment definitely they want attach with you, आपकी तरफ आने वाले हैं। थोड़ा सा डिले है, हैंग ऑन थोड़ा सा, I know cards में भी थोड़ा सा डिले है, but you know new transformation, new things will definitely come into your life. Butterfly है, ट्रांसफॉर्मेशन, न्यू थिंग, खुशखबरी, गुड न्यूज़। ओके, एंड uh, यहाँ पे ये सन है तो ब्राइटनेस ज़रूर आएगी, एक new moon, sorry new sun ज़रूर आएगा आपकी लाइफ में। So this was your reading and this was your marriage prediction guys. I hope you like this reading. If you like you can subscribe my channel and press the bell icon. अपना बहुत सारा ख्याल रखें, stay safe, stay healthy, take care, bye bye, love you. Hello my beautiful group two, passion card अगर आपने चूज़ किया था, लेट्स सी आपकी MRRIAGE PREDICTION क्या है, क्या मसले चल रहे हैं, what's going on, what is happening आपके मैरिज थिंग में, क्या क्या सेटबैक्स हैं, क्या क्या होने वाला है, क्यों नहीं हो रही, अगर होने वाली है तो कब होगी, या जो जो मुझे चैनलिंग होगी, जो जो कार्ड्स में आपकी शादी को लेकर के मुझे मैसेजेस मिलेंगे, I will definitely explain it to you. Alright my beautiful ladies and gentleman, alright, seven of swords, king of pentacles, seven of swords, king of pentacles, okay, six of wands, ooh, four of swords, hmm, page of cups, king of cups, ooh, you do have two kings, tower and fool. Okay guys, uh, group two, आपका जो uh, यहाँ पर है zodiac signs, they are Pisces, Cancer, Scorpio, Taurus, Virgo and Capricorns, ठीक है, एरीज एंड लिब्रा। ओके, ये सन मून राइजिंग में मैंने आपको बताया। ओके गाइज, अब बात यह है कि जो है आपकी शादी की प्रेडिक्शन क्या है। पहली तो बात यह है कि <clears throat> हमारे जो पास दो किंग हैं, ठीक है, king of pentacles and king of cups. Energy है जी आपके पार्टनर की, ठीक है, आप उनका एज डिफरेंस आपसे होगा, देयर इज़ एज डिफरेंस, आपसे बड़े होंगे ये जो अब गर्ल है या बॉय है, आपकी जो you know जो यहाँ पर मेल है ही इज़ एल्डर, ठीक है, वो बड़ा है। एंड अनदर थिंग इज़ कि ये पर्सन एक बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है अपनी लाइफ में, ओके, काफ़ी ये बंदा या बंदी जो भी है सक्सेसफुल है। एंड uh, ये चीज़ है कि ये इनको जीत के आना पसंद है। इनकी जो तबीयत में इनके जो you know um, इनकी जो uh, मिजाज है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी फायरी है, काफ़ी पैशनेट है, ठीक है। पॉसिबल है एरीज हों एंड uh, वो कहते हैं ना you want it you get it, ये वाली है उनका हिसाब है। uh, इनको जो चीज़ पसंद है ये लेके रहते हैं, ठीक है। सो यही सीन ये आपके साथ क्रिएट करेंगे। एंड uh, जो मैं आपकी शादी देख रही हूँ उसमें यह है कि आपकी लाइफ में से एक चीज़ निकलेगी, ठीक है, एक चीज़ का लॉस होगा, आपने उस लॉस से घबराना नहीं है। एंड uh, उस लॉस को फिल करने के लिए पर्सन आएंगे, ठीक है। वो लॉस आपका बहुत बड़ा इसीलिए होगा बिकॉज उस लॉस की भरपाई करने के लिए डिवाइन ये पर्सन को आपकी लाइफ में भेजेगा, ओके। ये थोड़ी MRRIAGE PREDICTION है, ये थोड़ी सी इंडिकेशन है कुछ लोगों के लिए, सबके लिए नहीं है। And if right now right now कुछ something is going on in your life, कुछ हड़बड़ी या गड़बड़ी चल रही है, सो ये भी एक इंडिकेशन हो सकती है, मेजर इंडिकेशन आपके पर्सन के एंटर होने की, ओके। सो uh, कुछ लोगों की केसेस में this will be a very, यानी कि ये बिल्कुल एक न्यू स्टार्ट होगा आपकी लाइफ का। आपने पास्ट में जो सेटबैक्स देखे हैं, जो इंतज़ार कर कर के थक गए हैं रिन्यूअल का कि कब होगा कब होगा, एंड uh, कुछ लोगों ने आपको you know कुछ लोगों के केसेस में मैनिपुलेट भी किया, सिक्स सेवन ऑफ सोर्ड्स बता रहा है, कुछ लोगों ने आपको धोखा दिया, कुछ एक्स पार्टनर्स ने आपको साथ गलत किया एंड आपको थर्ड पार्टी में भी डाला, या आपके you know पीठ पीछे कुछ मसले करता रहा, या आपको पता नहीं था आपको हाँ धोखा दिया, एंड uh, वो चीज़ें ख़त्म हो के एक न्यू चीज़, एक न्यू साइकिल स्टार्ट होगा, ओके।
यहाँ पर eighty percent chances guys new person के हैं, ठीक है? लेकिन we can't say anything कुछ लोगों के केसेस में आपका पर्सन भी आपका आके सॉरी बोल के एक न्यू लाइफ एक न्यू फेज से स्टार्ट कर सकता है। Because ये जो फूल कार्ड है ना, ये होता है कि एक new start out from your past ठीक है? सो पॉसिबल है अगर आपका एक्स आता है तो वो अगर आएगा भी ना तो वो प्योर इंटेंशन से आएगा, ठीक है? लेकिन मोस्ट प्रोबेबली एट्टी परसेंट चांस यहाँ न्यू पर्सन की है, आपकी शादी किसी नए पर्सन से होगी ओके हाँ। गाइस पेज ऑफ कप्स जो है ये आपको एक नई खुशखबरी देता है, एक नई एक नई आशा देता है लाइफ में कि एक नई उम्मीद, एक न्यू उम्मीद की किरण आपकी लाइफ में लेकर के आता है कि आप परेशान मत हों। वैसे भी आजकल जो टाइम है वो भी काफ़ी परेशानी का चल रहा है, एंग्जाइटी ना भी हो तो एंग्जाइटी हो जाती है। हाँ, but the thing is guys कि शादी आपकी काफ़ी मैं देख रही हूँ कि अच्छी तरह से होगी एंड काफ़ी धूमधाम से होगी, आपकी फैमिली का पूरा इन्वॉल्वमेंट रहेगा एंड घर को वालों को मना करके होगी, ओके। हाँ, पॉसिबल है आपकी शादी में से पहले उस पर्सन के साथ जब आप रिलेशनशिप में हो कभी एक आधा ब्रेकअप हो जाए एंड आप लोग काफ़ी अरसे तक मत बोलें एक दूसरे से। हाँ, लेकिन ये वही टाइम होगा कि जब उनको एहसास होगा या आपको एहसास होगा हाँ कि आप दोनों एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते हो and there is no other solution for both of you except to get married, okay. So ये टाइम काफ़ी क्रूशल रहेगा आपके जो सेपरेशन का टाइम रहेगा, एक दूसरे की प्रेजेंस को फील करने में, एक दूसरे की अहमियत जानने के लिए ये काफ़ी अहम वक्त रहेगा। अनदर थिंग is के आपके लिए है जी, you are limitless, you can do anything you choose. Wow guys, आपको डिवाइन ने दे दी खुली छुट्टी कि जिस पे उंगली रखोगे रखोगी वो तुमको मिल जाएगा। सो पॉसिबल है आपकी मैनिफेस्टेशन पावर्स बहुत तेज़ हैं एंड आपकी कोई लिमिट ही नहीं है। सो, आप तो you are goddess या God in yourself, so you are the creator of your own luck in life, okay. So जो चूज़ करोगे आप, डिवाइन आपको वो देंगे, ओके। Physical touch, a tender touch can mean so much. Possible है गाइज आपका जो रिलेशनशिप अगर बनता है इस पर्सन के साथ शादी से पहले तो आप फिजिकल रिलेशनशिप में आ सकते हो, ओके। तो ये भी एक चीज़ थी। Spend quality time together, yeah guys definitely you guys will date each other first. ये दूसरा तीसरा कार्ड है यहाँ पर आपकी वक्त इकट्ठे बिताने का, समय अच्छा बिताने का। So definitely you will both will date each other, आप दोनों एक दूसरे को डेट करोगे पहले, उसके बाद शादी होगी एंड डेटिंग करते करते आप लोग फिजिकल भी टच में, ठीक है, आ जाएंगे। So it's okay when you can't resist your loved ones.
हाँ, get to know each other. आप लोग यहाँ ये अनदर कार्ड है गाइस, आप लोग एक दूसरे को जानेंगे पहले अच्छी तरह से, एक दूसरे को मिलेंगे एंड एक दूसरे को जानेंगे कि आप लोग एक दूसरे से क्या चाहते हो या आप लोग लाइफ से क्या चाहते हो, ठीक है। हाँ, फिर जा कर के आपकी शादी होगी। ये अरेंज मैरिज नहीं है गाइस, लव मैरिज है। या अगर अरेंज मैरिज हुई भी तो आपको पास काफ़ी पहले टाइम होगा एक दूसरे को जानने का, बातें करने का, ओके। हाँ, speak the language of love, बहुत प्यार भरी इनकी मैं लैंग्वेज होगी। हाँ, मीठी मीठी बातें किया करेंगे आपसे, आपको गिफ्ट्स ला करके दें शादी से पहले। एंड I hope so शादी के बाद भी इसी तरह के रहें। बट you know इनकी जो एक आवाज़ है ना, इनकी आवाज़ एक बहुत ही प्रोमिनेंट रहेगी ना, you know आपको बहुत पसंद आएगी इनकी आवाज़ एंड इनका बोलने का स्टाइल एंड जो वर्डिंग वो यूज़ करते हैं आपसे, आपको बुलाने में। हाँ, पॉसिबल है आपका वो कोई निक नेम भी रख दें, लाइक हनी या बेब या व्हाटएवर जो आपको पसंद है या जो उनको पसंद है, ओके। प्यार से आपको जो भी कहेंगे, जान या अनंत जो भी। हाँ, do something for something guys, this is a practical person. अगर आप इसको आपको जीतना है, आपको जब ये, जब इनको कंफर्म हो जाएगा कि इन्होंने आपसे ही शादी करनी है तो फिर दुनिया इधर की उधर हिल जाए, लेकिन आप इसे शादी करेंगे, ओके। एंड ये वैसे भी you know आपके पास आपके पाइल में टावर कार्ड भी था, या तो पॉसिबल है कोई लड़ाई झगड़ा हो उनकी फैमिली में, लग रहा है मुझे आपको लेकर के, तो they will handle it, okay, no worry. Relationship Latin जहाँ रिलेशनशिप बहुत मैटर करेगा इनकी लाइफ में, एंड आपके साथ जो होगा हमेशा ये इस रिलेशनशिप को काफ़ी इंपॉर्टेंस देगा पर्सन के। रिलेशनशिप जो है वो सही होना चाहिए। हाँ, रिलेशनशिप में लॉयल्टी, ऑनेस्टी को ये पर्सन काफ़ी इंपॉर्टेंस दे रहा है। And another thing is guys, this person can be somebody very famous from his area, area का या सोशल मीडिया का या मीडिया का, नेशनल इंटरनेशनल मीडिया का भी ये पर्सन हो सकते हैं famous. But the thing is ये अमीर बहुत होंगे, मैं बता दूँ, वह काफ़ी वेल ऑफ होंगे, इनका नेम फेम होगा। बट you know इस वजह से भी पॉसिबल है ये बहुत देर लगाए आपको चूज़ करने में या आपको सिलेक्ट करने में, because in in cases में ये लोगों को ना, आ, लड़के दे आर वेरी कॉन्शियस के आ, कोई गोल्ड डिगर ना इनको मिल जाए, कोई आ, ऐसा ना हो मैनिपुलेटिव ना हो, कोई मतलब इंसान ना हो जो उनके सिर्फ पैसे एंड नेम फेम के पीछे आ रहा है। तो ये फिर इनको बहुत इन्वेस्टिगेट करना पड़ता है ऐसे लोगों को, ओके। आ, तो इस वजह से भी मुझे ऐसा लग रहा है कि आपका रिलेशनशिप काफ़ी देर तक चलेगा, काफ़ी देर तक वो देखेंगे कि whether you do love them in real और नॉट, ओके। कुछ लोगों के लिए मैसेज था, सबके लिए नहीं था। Take time to breathe out, या कुछ वक्त लगेगा इनको मिलने में आपको। एंड uh, कुछ लोग हो सकते हैं रिलेशनशिप में, बट फिज़िकल रिलेशनशिप नहीं है, शादीशुदा नहीं है, uh, लेकिन कुछ लोग सिंगल हैं, अभी मिले ही नहीं हैं। A time for healing, this time is to heal yourself guys, love yourself.
अपने आप से मोहब्बत करें, अपने काम वगैरह पे ध्यान दिया करें, ख़ुद भी ख़ुद की सेल्फ बेटरमेंट के लिए भी कुछ किया करें। यही आपकी हीलिंग होती है, यही आपका इनर वर्क होता है, ठीक है। जो जितना जल्दी इनर वर्क कर लेता है उसकी शादी उतनी जल्दी हो जाती है, ओके। हाँ, your dreams need a practical plan, so do something practical in life as well, ठीक है। प्रैक्टिकल लाइफ में भी कुछ करें। It's time to release the negativity. Negative thoughts को जाने दें। नेगेटिव थॉट्स कुछ भी नहीं करती हैं, आपका कोई फ़ायदा नहीं देती हैं, कुछ भी आपको आ, नहीं गेन करवाती, उल्टा आपका लॉस होता है इनसे, सही है ना। It's time to take action. So जो प्रेयर्स मेडिटेशन वगैरह करनी है आपने, सबसे पहले एक्शन आप अपनी तरफ लें खुद की बेटरमेंट के लिए, टू लव योर सेल्फ। खुद के लिए आप क्या कर सकते हो आपको पता है, हर बंदे की सिचुएशन, बंदी की सिचुएशन डिफरेंट होती है दूसरे से। सो uh, उस पर ध्यान दें। आपके चार्म्स देख लें गाइस हम कि MARRIAGE PREDICTIONS के आपके चार्म्स क्या है। Let's see. Okay guys, the message is can you call me guys. कुछ लोगों के केसेस में आपका एक्स हो सकता है, आपको कह रहे हैं वो आपको कॉल करेंगे। एंड रेन है गाइस, शायद बारिश में आप मिले एक दूसरे को, यहाँ बारिश हो रही है, उनको बारिश पसंद हो, who knows, है ना। पेंगुइन है गाइस, किसी ठंडे एरिया में मिलेंगे आप, ठीक है, बर्फ़बारी होती, पेंगुइन हो सकता है वहाँ पर। अंटार्कटिका में ना मिल जाए दोनों आप। <laughs> हाँ जस्ट किडिंग, वही होते ना ज़्यादा पेंगुइन। गाइस इन मैरिज अंगूठियाँ हैं मैरिज की, शादी की, तो शादी आपकी होगी, ठीक है, don't worry. Hug, they will hug you first meeting में ही, ठीक है। चलें जी, नाइन नंबर सितंबर इम्पोर्टेंट है, ठीक है। हाँ, म्यूज़िक है यहाँ पर, कुछ म्यूज़िक से रिश्ता नाता हो सकता है इनका। हाँ, फोर नंबर अप्रैल है यहाँ पर, यहाँ पर वाह होगा, यहाँ पर आईफिल टावर है, फ्रांस, आ, ये बंदा फ्रेंच हो सकता है, ओके। एंड यहाँ ये पॉसिबल है कि आप दोनों फ्रांस में मिले, या ये भी हो सकता है कि ये आपका प्रपोज़ल जो है ना आईफिल टावर में कुछ सीन मुझे लग रहा है, कुछ बहुत ही खूबसूरत सा ये बना करके शादी आपको प्रपोज़ करें एंड आप दोनों का प्रपोज़ल हो इस तरह से, ओके। हाँ, एरीज हो सकते हैं गाइस, ओके, एरीज। मेमोरीज़ हैं गाइस, बहुत सारी मेमोरीज यादें होंगी आ, आप दोनों की इकट्ठी, बहुत सारी पिक्चर्स सेल्फीज़ वगैरह लेंगे आप, ठीक है। Triple two guys, divine union, दोनों जो आपके डिवाइन काउंटर पार्ट हो सकते हैं, ट्विन फ्लेम वगैरह या सोलमेट, ओके। हाँ गाइस, दे दो बहुत क्यूट से हार्ट है, अभी हाथ में नहीं आ रहे, इतने छोटे हैं। लेट्स सी, आपको मैं दिखाने हैं करीब करके। ये देखें जी, जुड़े हुए हैं, इनको अलहदा नहीं कोई कर सकता, इकट्ठे ही हैं ये, ठीक है ना। <laughs> कितने क्यूट है। एनीवेज ये हैं जी आप दोनों, ठीक है? बड़े वाले वो होंगे, छोटी वाली आप होंगी। <laughs> ये वैसे हाइट डिफरेंस है। Anyways just on lighter note guys, खुश खुश रहा करें, इम्यून सिस्टम टू बी स्ट्रॉन्ग होता है इससे, ओके। हाँ, फ्लाइंग बर्ड गाइस, एयरफोर्स में हो सकते पर्सन, या हाँ आपको ले करके उड़ेगा बहुत, मतलब जहाज़ों में, ओके। हाँ, बटरफ्लाई गाइस, इस transformation in your life, oh more butterflies, wow, huge transformation in your life. इनके मिलते ही आपको क्वीन की तरह रखेंगे, ठीक है, या आप उनके किंग हो सकते हैं, आ, हो सकते हैं, I don't know what's the case. Intuitive person है गाइस, पॉसिबल है स्पिरिचुअली वेकेंट हो, ओके। ज़ीरो नंबर है गाइस यहाँ पर, एंड uh, आपके कार्ड में मुझे याद है आपके इधर फूल भी था, सो फूल भी ज़ीरो नंबर होता है गाइस। ये ज़ीरो से स्टार्ट होएगी आपकी लाइफ, हंड्रेड परसेंट कंफर्म हो गया, ठीक है। स्टार है, मून भी आ चुका है जी, स्टार भी आ चुके हैं। मैंने आपको पहले बताया कोई फेमस पर्सन स्टार हो सकता है। एंड डॉल्फिन है, लॉयल्टी है आपकी तरफ से, definitely they wanna get attach with you. Attachments है, दो अटैचमेंट्स हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा अटैच होगा ये पर्सन आपके साथ, आपकी बॉडी के साथ, आपके लुक्स, आपकी जो भी चीज़ें हैं, ओके। सो लिटिल डिले, ठीक है, जब तक आप दोनों रेडी नहीं होते हो, जब तक आप दोनों जो है मिलते नहीं हो। और ये गाइज आपकी MRRIAGE PREDICTION थी, जो जो मेरे को जनरल मैसेज आया मैंने आपको बताया है। And I hope you like this reading. If you like you can subscribe my channel for more readings like that. अपना बहुत सारा ख्याल रखें, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, प्लीज़ अपना बहुत सारा ख्याल रखें। एंड you know जो भी ये मेजर्स हैं जो कोरोना के हम प्रे कर, प्रे करते हैं डिवाइन से कि हमारे देश से नहीं पूरी दुनिया से जल्दी से ख़त्म हो जाए और हम सब फिर से एक दूसरे से इजीली फ्रीडम से मिल सकें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। Bye bye, I love you.